तो Sai is here back with another interesting and most important video. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सैमसंग के डिवाइस के ऊपर कस्टम रोम कैसे इंस्टॉल करेंगे, जिसमें मैं सबसे पहले आपको ये बताऊंगा कि आप अपने सैमसंग के मॉडल के लिए फाइल ढूंढोगे कैसे, अवेलेबल है या नहीं है पता कैसे करोगे, और अगर अवेलेबल है तो उसको डाउनलोड कैसे करोगे, कौन सी वो प्रॉपर फाइल है जिसे आपको डाउनलोड करनी है, और उसके बाद आपको उसको प्रॉपरली इंस्टॉल कैसे करना है, क्योंकि आपकी एक चूक, आपकी एक गलती की वजह से हो सकता है कि आपका फ़ोन ब्रिक हो सकता है। और डेफिनेटली एक चीज़ मैं नोट डाउन करने वाली बात है कि यहाँ पर सैमसंग के डिवाइस का फंडा कैसे है कि आपकी एक चूक की वजह से, आई मीन चूक मतलब कोई भी रॉन्ग फाइल फ्लैश कर दी तो आपका फ़ोन जो है वर्क भी कर जाता है, ठीक है, कुछ केसेस में फ़ोन बूट भी कर जाता है। अब कभी कभी इश्यूज आ सकते हैं, टच इश्यूज, लाइक आप रिकवरी में बूट कर रहे हो, रिकवरी में फंसा हुआ है लेकिन टच ही काम नहीं कर रहा है आपका। उसके बाद आपका फ़ोन बूट हो गया है, कस्टम रोम फ्लैश कर दी, सब कुछ ठीक है, लेकिन बूट होने के बाद थोड़ी देर में फिर से रिबूट मार रहा है फ़ोन। तो इस तरह के इश्यूज आप ना फेस करें, इस तरह की गलती आपसे ना हो, इसलिए इस वीडियो को पूरा एंड तक के देखना, एक भी पार्ट स्किप मत करना please, I request you, please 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 guys. Okay, तो वीडियो पूरा एंड तक के देखो, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, हाइप का बटन दबा दो इच्छा होगी तो, और प्लीज़ यार वीडियो को देख के मत जाया करो, थोड़ा सा लाइक शेयर मोटिवेशन बरसाया करो, क्योंकि आपके इस सपोर्ट की वजह से ही हम आगे बढ़ पाएंगे, आपके मोटिवेशन से ही अपना चैनल आगे बढ़ेगा, मैं भी मोटिवेट रहूंगा। ओके, और हाँ, ऐसे वीडियोस बहुत कम लोग देखते हैं भाई, और जो देखते हैं वो भी लाइक शेयर ठोकेंगे नहीं तो फिर हम कहाँ जिंदा रहेंगे भाई साहब, समझ रहे हो? तो चलिए लेट्स बिगिन. गाइस, प्रोसेस में आगे बढ़े इससे पहले अपने सैमसंग फोन का बूट लोडर अनलॉक कर लो। कैसे करते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके चेकआउट करो। मैं यहाँ पे M21 ले रहा हूँ, ये एक एग्जाम्पल डिवाइस है, आप अपना डिवाइस को रखोगे, ठीक है, जो भी प्रोसेस बता रहा हूँ, जो भी मेथड्स यहाँ पे मैं शेयर करूंगा वो आप अपने डिवाइस के हिसाब से फॉलो करोगे। मैं बताऊंगा कैसे करना है, बट एग्जाम्पल पर्पस यहाँ पर मैंने कौन सा डिवाइस लिया है, सैमसंग M21। ओके, और सबसे पहली चीज़ यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप ढूंढोगे कैसे कस्टम रोम्स अपने डिवाइस के लिए। तो सबसे पहले तो XDA साइट पे ढूंढोगे, राइट साइड में देखो यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं सैमसंग M21 XDA, इसको सर्च कर रहा हूँ। आप अपना मॉडल का नाम डालो, सैमसंग जो भी है आपका, M31 हो गया या फिर S24 अल्ट्रा हो गया, M21 जो भी है वो डाल के सर्च करो, XDA साइट विजिट करो। यहाँ पर कर्नल्स रिकवरीज करके लिखा है, ये देखो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी कौन सी रोम अवेलेबल है, कौन सी रिकवरी है, पोर्ट रोम अवेलेबल है क्या। तो यहाँ पे क्लिक करके आप वहाँ पे जाके पढ़ोगे, वहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन रहता है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। ओके, ये हो गया पहला मेथड जो कि आप रोम्स, कस्टम रिकवरीज, कर्नल्स ढूंढ सकते हो अपने किसी भी सैमसंग फ़ोन के लिए। दूसरा मेथड जो होता है वो है टेलीग्राम। टेलीग्राम ओपन करोगे, अपना एक अकाउंट बना लो टेलीग्राम पर, टेलीग्राम पे सर्च पे जाओगे, सर्च पे जाके यहाँ पर आप अपना सैमसंग का डिवाइस का नाम या फिर मॉडल सर्च करोगे। मेरा कौन सा है, सैमसंग M21, मैं यहाँ पर उसको सर्च करूंगा। आप अपना मॉडल सर्च करोगे तो वहाँ पर आपको कोई ना कोई यहाँ पे ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन करोगे, ठीक है। अब अपडेट ग्रुप और डिस्कस ग्रुप दो होते हैं। अपडेट ग्रुप पे जाके वहाँ पे आपको जो है जो भी रोम लगेगी वो मिल जाएगी। डिस्कस ग्रुप में आप जो भी फाइल्स लगेंगी, सपोर्ट फाइल्स, वो यहाँ पे मिलेगी। फॉर एग्जाम्पल पर्पस ये है मेरा update group Samsung गैलेक्सी एम ट्वेंटी वन अपडेट, वहाँ पे लिखा रहेगा अपडेट करके, मतलब यहाँ पर मेरे को रोम, रिकवरी, कर्नल सब मिलेगा। तो ये एक रोम है, पोर्ट रोम या फिर कोई भी रोम यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो। तो मैं ये रोम डाउनलोड करना चाहता हूँ, ये जो अभी आप देख पा रहे हो ये वाली रोम, ये पसंद आ गई मुझे, ठीक है। और ये एंड्रॉइड 14 पे चल रही है। अब मेरे को डाउनलोड इंस्टॉलेशन प्रोसेस दोनों यहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे सभी लिखा रहेगा आपको, अपने ग्रुप में लिखा रहता है कि स्टेप्स क्या रहेंगे इंस्टॉलेशन की, डाउनलोड कैसे करना है। तो डाउनलोड पे क्लिक करके आप डाउनलोड कर लेना। ये देखो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, यहाँ से डाउनलोड आपको करना है अपना रोम। अब यहाँ पर इसके इंस्टॉलेशन प्रोसेस तो पता चलेगी क्या लगेगी, तो इंस्टॉलेशन गाइड यहाँ पे स्टेप्स है, उस पर क्लिक करूँगा तो ये देखो गाइड खुल चुका है। गाइड में क्या लिखा है ध्यान से देखो। सबसे पहले बूट लोडर अनलॉक करने को बोला है, फिर टी डब्ल्यू आर पी इंस्टॉल करनी है, फिर फॉर्मेट डेटा करना है, फिर रोम इंस्टॉल करके फॉर्मेट डेटा करके रिबूट करना है। तो इस तरह से यहाँ पर गाइड है। दूसरा गाइड दिखा रहा हूँ, ये एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा का ग्रुप है, लेफ्ट में देखो आप, यहाँ पर क्या बोल रहा है, अनलॉक बूट लोडर, फिर टी डब्ल्यू आर पी फ्लैश करनी है एपी में, फिर patched V B meta user data में फ्लैश करना है, रिकवरी में बूट करके रोम फ्लैश करके फॉर्मेट डेटा करके आपको रीबूट करने को बोला है। कुछ एक्स्ट्रा फाइल बोली है, आपने ऑब्जर्व करा, मेरा जो लेफ्ट साइड में मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ये एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा का ग्रुप है, ध्यान से देखो, एस ट्वेंटी थ्री, एस ट्वेंटी थ्री या फिर एस ट्वेंटी थ्री या फिर अल्ट्रा, ये सारे यहाँ पर मॉडल्स हैं इसमें। तो ये वाले ग्रुप में एक एक्स्ट्रा फाइल बोली गई है। एक्स्ट्रा फाइल कौन सी बोली गई है, पैच्ड वीबी मेटा बोला गया है। अब मेरे जो राइट साइड में जो एम ट्वेंटी वन था उसमें पैच्ड वीबी मेटा नहीं बोला है, लेफ्ट में जो मेरे को ग्रुप मिला इसमें पैच्ड वीबी मेटा बोला है। तो जो फाइल्स यहाँ पे लिखी है इंस्टॉलेशन में वो फाइल्स आपको डाउनलोड करनी है, याद रखो इस चीज़ को। और डिस्कस ग्रुप में ज्वाइन करना, यहीं पे डिस्कस रहता है, ठीक है। अपडेट्स ग्रुप अलग है, डिस्कस ग्रुप अलग है, दोनों कनेक्टेड रहते हैं। तो डिस्कस ग्रुप बोले तो जहाँ पे आप टाइपिंग कर सकते हो और पूछ सकते हो कुछ भी क्वेश्चंस अपने। तो मैं नोट्स चाहता हूँ तो यहाँ पे स्लैश नोट्स करके एंटर करूंगा तो नोट्स आएंगे। नोट्स मतलब जो रिक्वायर्ड फाइल्स है या फिर इस चीज़ को कैसे यूज़ करना है, कैसे फ्लैश करना है, नोट्स में मिलेगा। नोट्स पे डाल के यहाँ पर जो नोट चाहिए, मुझे क्या चाहिए, मेरे को रिकवरी कौन सी यूज़ करनी है वो चाहिए, तो रिकवरी डालूंगा। अब ये पैच वीबी मेटा फाइल चाहिए तो उसके लिए भी हैश लिखा और जो रिको नोट्स में था फ्लैश वीबी मेटा उसको मैंने टाइप करा तो ये फाइल मिल गई मेरे को वीबी मेटा के लेफ्ट साइड में देख रहे हो ना वो, तो ये फाइल डाउनलोड करूंगा। राइट साइड में अब देखो यहाँ पर मैं एम ट्वेंटी वन में कौन सी फाइल चाहिए, मेरे को रिकवरी चाहिए, रिकवरी रिकमेंडेड है तो देखो मैंने हैश दिया, रिकवरी लिखा, एंटर करा तो ये रिकवरी आ गया। मैं टी डब्ल्यू आर पी use करना चाहता हूँ, क्यों? क्योंकि मेरे को नोट्स में बोला गया कि ऑफिशियल टी डब्ल्यू आर पी use करने को बोला है वी सेवन का, तो मैं वही करूंगा ना डाउनलोड, उल्टा पुल्टा ऑरेंज फॉक्स वगैरह थोड़ी डालूंगा, जो बोला है वही करना है। नोट्स में जो लिखा है, इंस्टॉलेशन गाइड में जो बोला गया है वही फाइल्स डाउनलोड करनी है, ठीक है। तो एम ट्वेंटी वन के ग्रुप में मेरे को रिकवरी वी सेवन की यूज़ करने को बोला है। देखो यहाँ पे पढ़ो, अच्छे से पढ़ना है आपको, वहाँ पे जाके इंग्लिश थोड़ी सीख लो अगर नहीं आ रही है तो, ठीक है, आती है सबको, नॉर्मल इंग्लिश है, ओके, लेकिन जिसको नहीं समझ रहा है उसको भी बोल रहा हूँ, ओके। तो यहाँ पे ये डाउनलोड कर लोगे, ठीक है, वहीं पे लिंक विंक सब मिल जाएंगे, डिस्कस ग्रुप में ही फाइल्स मिल जाती है सब कुछ। अगर नहीं समझ रहा है तो डिस्कस ग्रुप में पूछो, भाई मेरे को नहीं मिल रहा है, please can you tell me which recovery is need to install this this custom ROM, okay. तो पूछो, अपनी टूटी फूटी इंग्लिश ही सही, वहाँ पे पूछो इंग्लिश में, वो बताएंगे आपको, वहाँ से डाउनलोड कर लो, ठीक है।
ये देखो ये अपडेट ग्रुप है। अपडेट ग्रुप मतलब जहाँ पे रोम कर्नल रिकवरी मिलती है, जहाँ पे इंस्टॉलेशन गाइड भी बोला जाता है। डिस्कस ग्रुप मतलब फाइल्स उठाने के लिए और क्वेश्चन पूछने के लिए, वो उसी से कनेक्टेड होता है, ठीक है, ध्यान में रखो। एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा में एक एक्स्ट्रा फाइल बोली गई थी, कौन सी? पैच्ड वीबी मेटा। इसमें बोला है कि नहीं, तो आप अपने हिसाब से अपने मॉडल के हिसाब से देखो। तो मैंने सारे रिक्वायर्ड फाइल्स डाउनलोड कर ली है। अब मैं आ रहा हूँ पीसी के ऊपर। पीसी पे मैंने सारे फाइल्स रख लिए हैं क्योंकि यहाँ पर ओडिन फ्लैश टूल की जरूरत होती है। सबसे पहले Odin Tool डाउनलोड करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करके एक्सट्रैक्ट कर लेना इसको। मैंने एक्सट्रैक्ट ऑलरेडी करा है, फिर भी दिखा देता हूँ आपको। एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद एक फोल्डर होगा, इसके अंदर Odin Tool होगा। ये Odin Tool को डबल क्लिक करोगे तो ओपन हो जाएगा, याद रखियो, ठीक है। पीसी लगेगा भाई, विदाउट पीसी भी रहता है एक प्रोसेस, उसको मैं कभी इन किसी और वीडियो में कवर करूंगा। ये देखो ये Odin Tool, इस पर डबल टैप करोगे तो ओपन होगा। ये ओपन होने के बाद इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। अब हमेशा याद रखो जो रिकवरी होती है, आई मीन टूल में ये ऑटो रिबूट वाला ऑप्शन बंद कर देना, ठीक है। और यहाँ पे एपी जो है, एपी में सिलेक्ट रिकवरी होती है। कौन सी रिकवरी? जो कस्टम रिकवरी हमें इंस्टॉल करनी है, TWRP ये इंस्टॉल करनी है। तो रिकवरी कहाँ सिलेक्ट करूँ, कौन से डब्बे में? एपी डब्बे में ही सिलेक्ट करना है। उल्टे पुल्टे डब्बे में सिलेक्ट करोगे तो बूट लूप हो जाएगा और फोन ब्रिक हो जाएगा, याद रखना। और एक इंपॉर्टेंट बात, हमने और एक ग्रुप देखा था सैमसंग का एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा, उसमें और एक फाइल एक्स्ट्रा फ्लैश करने को बोला गया था यूजर डेटा वाले डब्बे पे। कौन सा था वो? VB meta, patched VB meta flash करने को बोला गया। तो आपके डिवाइस के लिए जो भी फाइल्स रिकमेंडेड है वो फ्लैश करो, समझे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप, फोन को डाउनलोड मोड में ले जाना पड़ता है। वो कैसे करोगे? फोन को स्विच ऑफ करोगे, वॉल्यूम अप और वॉल्यूम डाउन की प्रेस करके फिर यूएसबी केबल लगाओगे। फोन स्विच ऑफ होने के बाद मेरे भाई, स्विच ऑफ होने के बाद वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन दबा के अपने डेटा केबल कनेक्ट करोगे। डेटा केबल कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह के ऑप्शंस आएंगे। वॉल्यूम अप की प्रेस करोगे, इससे क्या होगा, डाउनलोड मोड खुलेगा, ठीक है। नहीं समझ रहा एक बार गूगल करके देख लो कि डाउनलोड मोड कैसे खोलते हैं अपने फ़ोन का। डाउनलोड मोड कनेक्ट होने के बाद यहाँ पे ऊपर देखो लेफ्ट साइड में कॉम पोर्ट कनेक्टेड रहेगा, कॉम करके लिखा रहेगा, वो थोड़ा सा ग्रीन या फिर ब्लू टाइप का होगा कॉम, ठीक है। सब रेडी है, फ्लैश पे क्लिक कर देना है। नीचे कॉम दिखने के बाद यहाँ पे फ्लैशिंग पास होना चाहिए। ऊपर देखो ग्रीन कलर का पास आया, पास आया बोले तो ही सक्सेसफुली फ्लैश हुआ है, नहीं तो फेल्ड लिखा है तो वो गया। तो प्रॉपरली फाइल लोड करना, ठीक है। और उसके बाद आप यहाँ से आप डिस्कनेक्ट कर सकते हो जैसे ही पास होता है। मतलब यहाँ पे हमने कस्टम रिकवरी फ्लैश कर ली हमारे फ़ोन में। फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो गया, रिकवरी फ्लैश कर दी। अब क्या करना है, इसको बूट करना है रिकवरी में। बहुत सावधानी से करना पड़ता है बूट। वॉल्यूम डाउन और पावर की एक साथ दबा के रखो जब तक फोन का स्क्रीन ऑफ नहीं हो जाता। जैसे ही फोन का स्क्रीन ऑफ होगा, पावर की छोड़ना नहीं है, वॉल्यूम डाउन की छोड़ के वॉल्यूम अप पकड़ के रखना है। ये देखो वॉल्यूम अप मैंने पकड़ के रखा है। अब फिर से स्क्रीन बंद होगा, मतलब फोन बंद होगा, वैसे ही पावर की छोड़ देना है पर वॉल्यूम अप की नहीं छोड़ना है, ठीक है। जो भी बोल रहा हूं बहुत ध्यान से सुनना।
नहीं समझ रहा है एक बार गूगल करना कि कैसे डाउनलोड मोड में बूट करना है फ़ोन को, कैसे रिकवरी मोड में बूट करना है फ़ोन को, गूगल करो मिल जाएगा, ठीक है, ध्यान से। उसके बाद मैंने अभी तक वॉल्यूम अप छोड़ा नहीं, अभी छोड़ा क्योंकि TWRP लोगो आया और बूट हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप TWRP खुल चुकी है, सेकंड स्टेप अभी, ठीक है। थोड़ा ब्राइटनेस वगैरह एडजस्ट कर लेता हूँ, बहुत ज़्यादा हो रहा है, आपको दिख रहा होगा आई गेस प्रॉपरली। अब नेक्स्ट स्टेप मैं जो बोल रहा हूँ ध्यान से सुनना क्या करना है। सारे फाइल्स जो है अपने पेन ड्राइव या फिर मेमोरी कार्ड में रख लेना। अब जिसके पास पेन ड्राइव नहीं है उनको एक काम करना है, जो फाइल होती है उसको जो है आपको पीसी से अपने फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज में पेस्ट करना है, ठीक है। अब कुछ कुछ केसेस में पेस्ट होता नहीं है तो उस केस में क्या करोगे, सिंपल है, एक बार फॉर्मेट डेटा कर दो अपने फ़ोन में, मतलब TWRP में, उसके बाद रिबूट टू रिकवरी करो एक बार, उसके बाद जो है आप, जो फाइल होती है अपने पीसी में से फ़ोन के इंटरनल स्टोरेज में पेस्ट कर दो, हो जाएगा, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। अब नेक्स्ट यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप आपको क्या करना है, वाइप पे जाना है, एडवांस वाइप पे जाना है। यहाँ पे Dalvik cache system vendor data, अगर वेंडर डेटा नहीं है तो यहाँ पे मेटा डेटा और डेटा, इन बॉक्सेस को टिक करके वाइप करना है। अगर फ्लैशिंग गाइड में कुछ और बॉक्सेस टिक करके वाइप करने को बोला है तो वही करो, ठीक है। उसके बाद इंस्टॉल पे आओ, इंस्टॉल पे आने के बाद रोम सिलेक्ट करके स्वाइप कर दो, ठीक है। बस यहाँ पे फ्लैशिंग प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, अब होने देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या करना है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। जो भी बताया एक बार फ्लैशिंग गाइड देख लेना अच्छे से, जो कि आपको बताया गया, फ्लैशिंग गाइड को ही फॉलो करो, ठीक है। फ्लैशिंग गाइड कहाँ पे है, आपने जहाँ से रोम डाउनलोड करी वहीं पे है ना भाई, तो वहाँ से एक बार देख लेना, ओके। तो इस तरह से आपको करना है। अगर कुछ वाइप करने से मना करा गया है, वहाँ पे कुछ बोला ही नहीं है तो वाइप मत करो, ठीक है, याद रखो। तो यहाँ पे फ्लैशिंग कंप्लीट हो चुका है, कुछ रेड रेड सा आया है नीचे, देखो कोई दिक्कत नहीं, ऊपर सक्सेसफुल लिखा है वही चाहिए हमें, ऊपर देखो ऊपर सक्सेसफुल है, बस बात खत्म। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करते हैं, फॉर्मेट डेटा करके रिबूट करते हैं। तो यहाँ पे वाइप पे आके यहाँ पे जो है वाई एस लिख देना, फॉर्मेट डेटा करके यहाँ पे रिबूट सिस्टम पे टैप कर देना, दैट्स इट. यहाँ पे फर्स्ट टाइम बूट होने में टाइम लेगा थोड़ा सा फ़ोन, क्योंकि सैमसंग का फ़ोन थोड़ा टाइम लेता है। अगर बूट नहीं हो रहा है तो एक बार फोर्स रिबूट करना है, मतलब पावर की को होल्ड करके रखो, फिर से वो स्टार्ट हो जाएगा, मतलब बूट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखो एंड्रॉयड 11 पे था मेरा फ़ोन, अभी एंड्रॉयड 14 पे हो चुका है। ये है कस्टम रोम का पावर, और ये पावर किसने दी, कस्टम रोम डेवलपर्स ने, ठीक है। एंड्रॉइड 14 यूज कर रहा हूँ। वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना। काफी मेहनत लगती है ऐसे वीडियोस बनाने के लिए भाई, बहुत मेहनत लगती है, ऐसे वीडियोस बहुत कम लोग देखते हैं। प्लीज लाइक शेयर करो।